बिग बॉस 13 के ग्राइड फिनाली से पहले तै हुआ हिमानशी कुराना और असीम रियास के बच्चे का नाम फैंस दे किया जग जाहीर हेलो गाइस मैं हुजोती और आप देख रहे हैं बिग हेडलाइन्स बिग बॉस 13 अब 30 से अपने फिनाली की तरफ बढ़ रहा है इसके साथ ये शोशल मीडिया के उज़र इस शो के लिए बहुत ज़द एक्साइटमेंट दिखा रहे है वो अपने फीडिट केंटेस्टन को वोट करने के साथ-साथ उनके बारे में भी शोशल मीडिया पर भी चर्चा करते हुए दिखाई दे रहे है और ये सब ट्रेंट भी हो रहा है हारे में सिदाश शुकला शाहिनास गिल बिग बॉस की खर में अपने बच्चों के नाम की बारे में बातचित करते हुए दिखाई दिये थे और इसकी बार फैंस बहुत ज़दा एक्साइटेट हो गए थे बिग बॉस की घर में सिद्धा शुकला से बात करते हुए शाहिनास गिल ने बच्चे का नाम जोरावर रखने के इच्छा जाहिर की थी शोशल मीडिया पर उनका ये वीडियो बहुत तीसी से वाइरल भी हुआ था दोस्तों और तो और जोरावर ये नाम शोशल मीडिया पर खुब ट्रेंड होता भी दिखाई दिया था फिल जोरावर नाम ट्रेंड होता देख बिग बॉस की एकस कंटेस्टन पर हिमानशी खुराना ने भी सोशल मीडिया पर इसको लेकर एक पोस्ट शेयर किया है इस पोस्ट को सोशल मीडिया पर शेयर करने के साथ ही उनको हसी भी आ रही है उन्होंने इस पोस्ट को शेयर कर आना के फैंस से दोनों के बच्चों का नाम मानसी रखा है। वेल बहुत इंट्रेस्टिंग बात है और ये अब बहुत ट्रेंड भी हो रहा है। वैसे गर बात करें हिमानशी खुराना की तो बिग बॉस की घर में उनकी एंट्री वाइल कार के तौर पर हुई थी। बिग बॉस में एंट्री के बाद असीम रियास ने उनको प्रोपोस किया था लेकिन उस दोरान उन्होंने उसको लेकर कुछ भी खास एक्साइटमेंट नहीं दिखाया था। इसके बाद जब हिमानशी कुराना घर से बेघर हुई तब उनकी प्यार का हैसास हुआ और जब वो फिर से घर में गई तो नो ने उनकी प्यार को स्विकार कर लिया। वही हमने बिग बॉस की घर में ये भी देखा तक कि असिम रियास एहिमानशी कुराना को शादी के लिए भी प्रोपोस किया था तो दोस्टों अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारा फेस्बुक पेज जरूर लाइक करें और अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारा चैनल जरू सब्सक्राइब करें और ऐसे अपडेट्स के लिए जुड़र है हमारे साथ